जी मैं बताना चाहूँगा कि विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू होने वाला है, जो 21 फरवरी तक चलेगा। आज कमलनाथ सरकार अपना अंतरिम बजट पेश करेगी। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए राज्य सरकार का बजट में जनता को कई सौगात देने वाली है, यानी कि कमलनाथ सरकार आज जो है लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा एक जनता के लिए पिटारा खोलने वाली है, जिसमें कई ऐसी सौगातें होंगी। माना जा रहा है कि इस अंतरिम बजट सत्र में राज्य सरकार कई तरह की घोषणा करेंगी जो कांग्रेस पार्टी ने अपने वचन पत्र में शामिल की है। ऐसी वो घोषणाएं होंगी जिन्हें कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में जगह दी थी। और बजट से पहले वित्त मंत्री तरुण तरुण भानोट ने भी ऐसे संकेत दिए हैं कि इस बार बजट आम आदमी को राहत देने वाला होगा, यानी कि इस बजट में कमलनाथ सरकार आम आदमी का खास तौर पर ख्याल रखेगी। और ये भी खबर आ रही है कि बजट में किसी भी प्रकार का टैक्स नहीं बढ़ाया जाएगा। बजट सत्र के दौरान वित्तीय वर्ष 2019-20 के शुरुआती चार महीने का खर्च चलाने के लिए लेखानुदान को भी मंजूरी दी जाएगी। यानी कि कमलनाथ सरकार की कोशिश है कि इस बार का बजट जनता को राहत और प्रदेश को गति देने वाला हो। बजट में किसी किसान बजट में किसानों और युवाओं का विशेष ध्यान रखा जाएगा। ऐसी भी योजनाएं पेश की जा सकती है जिससे कि निवेश का माहौल बने, ताकि बेरोजगार युवाओं के लिए अवसर खुल सके। यानी कि मैं बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव जीतने के बाद कमलनाथ सरकार अपना पहला बजट पेश करने वाली है और क्योंकि ये लोकसभा चुनाव से पहले ये बजट पेश हो रहा है, ऐसे में कमलनाथ सरकार ऐसे कई जो वचनों को ध्यान में रख के यहाँ पर घोषणाओं का पिटारा खोलेगी, क्योंकि मध्य प्रदेश की जनता कमलनाथ सरकार के इस पहले बजट पर नज़रें टिकाए हुए, आशा भरे नज़रों से सभी वर्ग के लोग इस बजट सत्र को देख रहे हैं। तो देखना होगा कि किस तरीके से कमलनाथ सरकार का जब जो वित्त मंत्री तरुण भनोट जब अपना सूटकेस खोलेंगे तो किस तरीके से घोषणाओं का पिटारा खुलता है।